गाइज ये है इस चैनल की लास्ट वीडियो ऑफ कोर्स 2023 की, क्योंकि इसके बाद आने वाला है न्यू ईयर और इसी की खुशी में हमारे सब्सक्राइबर ने हम लोग को एक गिफ्ट भेजा है जो कि रखा हुआ है इस चेस्ट के अंदर, और उसी के साथ हम लोग को एक चैलेंज भी दिया है जो कि है 100 डेज सर्वाइव करना इस वॉइड में, वो भी सिर्फ इस चेस्ट में रखे हुए आइटम से इन hardcore. ऑलराइट गाइस, तो ये है अपना गिफ्ट और लिटरली मेरे को कुछ भी आइडिया नहीं है कि हम लोग को इस चेस्ट में क्या मिलने वाला है। बस इस चेस्ट को ओपन करने से पहले मैं सोच रहा हूँ कि इस लैंटर्न को हटा लूँ, क्योंकि इसकी वजह से भाई कुछ ज्यादा खड़े होने में दिक्कत आ रही है। ओके, तो अब हम लोग इजिली खड़े हो सकते हैं और अपने गिफ्ट को भी ओपन कर सकते हैं। वेट, इतना कम सामान, इतने में तो सर्वाइव करना काफी ज्यादा हार्ड होने वाला है, बट कोई नहीं, हम लोग फिर भी अपना पूरा ट्राई करेंगे। बट सबसे पहले मैं यहाँ पर खड़े होने के लिए डर्ट का ब्लॉक प्लेस कर लेता हूँ और थोड़ा सा इसको स्ट्रेट लाइन में एक्सटेंड भी कर लेता हूँ ताकि यहाँ पर इस सैपलिंग को प्लांट कर पाऊँ। और मेरे पास कुछ और सैपलिंग भी बची हुई थी और उनको भी ऐसी प्लांट करने के लिए मैं थोड़ी डर्ट अपने दोस्त को दे देता हूँ और फिर हम दोनों ही लोग लग जाते हैं इस एरिया को एक्सटेंड करने के लिए एंड बाकी की बची हुई सैपलिंग को भी प्लांट कर देते हैं। हम लोगों ने चेस्ट के तीनों साइड एक एक सैपलिंग प्लांट कर दी थी और चौथी साइड खुद के खड़े होने के लिए थोड़ा बहुत एरिया भी एक्सटेंड कर लिया था। बाकी अब तो हम लोग को बस इंतजार करना है कि हम लोग के ट्री जल्दी से जल्दी ग्रो हो जाए और इंतजार करते करते हम लोग मस्ती करने लगते हैं और गलती से मैं अपने दोस्त को ही जला देता हूँ और उसकी आग को जल्दी से बुझाने के लिए मैं उसको आइस पर खड़ा करता हूँ, तब भी भाई आग नहीं बुझती, इसलिए फिर इस आइस को मेरे को वाटर में कन्वर्ट करना पड़ता है। और अब आग तो बुझ चुकी है बट ये वाटर यहीं पर ही प्लेस हो चुका है। बाकी फिर ट्री ग्रो होने का इंतजार करते करते शाम हो जाती है और हम लोग थक गए होते हैं तो हम लोग लेट के थोड़ा बहुत आराम करने लगते हैं और आराम करते करते हम लोग बोर हो जाते हैं तो मेरा दोस्त तो सीधे स्पिनर ही बन जाता है और ज्यादा तेज घूमने की वजह से उसको चक्कर आ जाते हैं और फिर वो सही से खड़ा भी नहीं हो पाता। बाकी फिर जैसे तैसे हम लोग उस नाइट को काटते हैं एंड नेक्स्ट मॉर्निंग हम लोग का ट्री भी ग्रो हो जाता है। तो मैं फटाफट से जाकर उसकी लॉग कट करता हूँ, पर मैं सारी लॉग एक बार में कट नहीं करता क्योंकि सारी लॉग्स अगर हम लोग हटा देंगे तो लीफ सारी झड़ जाएंगी और हम लोग को सैपलिंग भी नहीं मिल पाएगी। इसलिए जितनी मैंने वुड कट करी होती है उससे मैं क्राफ्टिंग टेबल बनाता हूँ एंड क्राफ्टिंग टेबल में क्राफ्ट कर लेता हूँ स्प्रूस के स्लैब और फिर उन स्लैब से एरिया को एक्सटेंड करके बाकी के बचे हुए लॉग्स को भी कट कर लेता हूँ और फिर जो मेरे को वुड मिलती है उससे भी मैं स्लैब बनाता हूँ एंड उससे भी मैं अपने एरिया को एक्सटेंड कर लेता हूँ। और एरिया एक्सटेंड करते वक्त मेरे को सैपलिंग मिली होती है तो मैं उनको भी दोबारा से प्लांट कर देता हूँ और फिर हम लोग का जंगल वाला ट्री भी ग्रो हो जाता है तो वहां से भी मैं लॉग कट कर लेता हूँ। उससे फिर मैं क्राफ्ट करता हूँ अपनी पहली वुडन पिकैक्स और जो वुड बच जाती है उससे स्लैब क्राफ्ट कर कर और भी ज्यादा अपने एरिया को एक्सटेंड कर लेता हूँ। बाकी अब आ रही थी अपने लिए एक स्टोन फार्म बनाने की, जिसके लिए मेरे को स्टोन चाहिए थे, इसलिए फिर मैं वाटर और लावा को मिलाकर काफी सारे स्टोन बनाता हूँ एंड फटाफट से उनको भी माइन कर लेता हूँ और मेरे को थोड़ा बहुत ही स्टोन मिल पाता है जिससे मैं सिर्फ एरिया एक्सटेंड कर पाता हूँ। इसलिए बाकी का फार्म मैं बिल्ड कर लेता हूँ डर्ट से, क्योंकि ऊपर वाली डर्ट को तो हम लोग कभी भी रिप्लेस कर सकते हैं। और फिर दो ही मिनट में हम लोग का स्टोन का फार्म भी बिल्ड होकर तैयार हो जाता है। तो फिर मैं लग जाता हूँ उससे स्टोन माइन करने के लिए और मैं तब तक माइन करता हूँ जब तक मेरी पिकैक्स टूट नहीं जाती।
बट अब दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि मेरे पास स्टोन आ चुका था तो मैं उस स्टोन से अपने लिए और अपने दोस्त के लिए सारे के सारे टूल्स और वेपन को क्राफ्ट कर लेता हूँ। और फिर दोबारा से चले जाता हूँ कॉबल स्टोन को माइन करने के लिए। और फिर थोड़ी बहुत देर कॉबल स्टोन माइन करने के बाद मेरे को याद आता है, भाई ये फालतू के काम मैं क्यों कर रहा हूँ, इसके लिए तो मैंने अपने दोस्त को रख रखा है। इसलिए फिर मैं कॉबल स्टोन को माइन करने का काम दे देता हूँ अपने दोस्त को और मैं चला आता हूँ डर्ट को रिप्लेस करने के लिए, क्योंकि डर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है भाई इस गेम में और हमारे पास वो लिमिटेड है। और फिर मैं सारी डर्ट को तो रिप्लेस कर ही देता हूँ स्लैब से, बल्कि जंगल के स्लैब को भी रिप्लेस कर देता हूँ स्प्रूस स्लैब से। और डर्ट रिप्लेस करते वक्त मेरे को सैपलिंग हटानी पड़ी थी, इसलिए मैं सैपलिंग को दोबारा से भी प्लांट कर देता हूँ। और जब तक वो सैपलिंग ग्रो नहीं हो जाती तब तक हम लोग कुछ और कर नहीं सकते, इसलिए मैं कॉबल स्टोन की दोबारा से माइन करने लगता हूँ। और जब ट्री ग्रो हो जाता है तो मैं उसे लॉक कट करता हूँ। और अब हम लोग को और भी ज्यादा एरिया की जरूरत थी, इसलिए मैं अपने आइलैंड को भी एक्सटेंड करने लगता हूँ। पहले मैं एक सिंपल सा पाथ बनाता हूँ और फिर एक छोटा सा एरिया बना लेता हूँ जहाँ पर हम लोग ट्री ग्रो करने वाले थे। और फिर मैं अपने दोस्त से कह देता हूँ कि वो सारी सैपलिंग उधर प्लांट कर दे और मैं इस जगह पर बनाने लगता हूँ अपने लिए एक छोटा सा फूड फार्म। और शुरुआत में जो हम लोग को कैरेट मिली होती है मैं उन्हीं को ही अपने फार्म में लगा देता हूँ। एंड अब हम लोग के पास ज्यादा सैपलिंग आ चुकी थी, इसलिए मैं चार सैपलिंग एक ही साथ लगा देता हूँ ताकि हम लोग बड़े वाले ट्री ग्रो कर पाए। और जब तक ट्री ग्रो नहीं होते हमेशा की तरह मैं चला जाता हूँ कॉबल स्टोन माइन करने के लिए। और जब ट्री ग्रो हो जाता है तो मैं अपने दोस्त से कह देता हूँ उसको कट करने के लिए। और अब हम लोग के पास बहुत सारी वुड आ चुकी थी तो मैं बहुत सारे स्लैब बनाता हूँ और फिर दोबारा से चले जाते हैं अपने ट्री फार्म वाले एरिया को एक्सटेंड करने के लिए। और इस बार तो भाई मैं काफी ज्यादा इसको एक्सटेंड कर देता हूँ ताकि हम लोग यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा ट्री ग्रो कर पाए। और ट्री का तो पता नहीं, बट हम लोग के ऊपर बहुत सारे ज़ॉम्बीज अटैक कर देते हैं और उनमें से एक ज़ॉम्बी विलेजर भी होता है, तो हम लोग को उसको भी सेव करना था। बट संभल कर हम लोग के पास स्केलेटन आ चुके थे तो हम लोग को अपने आप को भी सेफ रखना होगा। और उसके लिए मैं चारों साइड से अपने आप को वुड से कवर कर लेता हूँ। और उस ज़ॉम्बी विलेजर को ट्रैप करने के लिए मैं काफी सारी बोट बनाता हूँ एंड इजिली एक ज़ॉम्बी विलेजर को पकड़ लेता हूँ और उसको मैं अच्छी तरीके से कवर भी कर देता हूँ ताकि जब सुबह हो तो कहीं वो जल कर ना मर जाए। और फिर मैं चला जाता हूँ और दूसरे ज़ॉम्बी विलेजर को कैप्चर करने के लिए। और जैसे ही मैं बोट प्लेस करता हूँ पहले तो एक नॉर्मल वाला आता है और फिर भाई ज़ॉम्बी विलेजर भी आ जाता है। और इसी के साथ हम लोगों ने दो ज़ॉम्बी विलेजर कैप्चर कर लिए थे। और अब बस हम लोग को इनको और अपने आप को सुबह तक के लिए सेव करना है, जो कि हम लोग करने में नाकाम रहते हैं, क्योंकि बहुत सारे क्रीपर्स को तो स्केलेटन ही एरो मार मार के फोड़ देते हैं, जिसकी वजह से हम लोग के सारे ज़ॉम्बी विलेजर मर जाते हैं। बट हम लोग समझ चुके थे ऐसे करके हम लोग ज़ॉम्बी विलेजर को इजिली कैप्चर कर सकते हैं, इसलिए नेक्स्ट नाइट अपने आइलैंड को रिपेयर करके हम लोग दोबारा से लग जाते हैं ज़ॉम्बी विलेजर को कैप्चर करने के लिए, और वो भी अच्छी खासी तैयारी के साथ। हम दोनों ने मिलकर यहाँ पर पहले से ही काफी सारी बोट प्लेस कर दी थी, जिसकी वजह से ज़ॉम्बीज आते जा रहे थे और फंसते जा रहे थे। और जब एक दो ज़ॉम्बी विलेजर ट्रैप हो जाते हैं तो मैं उनको ऊपर से भी कवर करने लगता हूँ। बट उस नाइट में भी भाई काफी ज्यादा तोड़फोड़ होती है, बट जैसे तैसे हम इन दो ज़ॉम्बीज विलेजर को तो कैप्चर कर लेते हैं। और फिर मैं जल्दी से लॉक को स्मेल्ट करके चारकोल बनाता हूँ और फिर क्राफ्ट कर लेता हूँ टॉर्चेस, ताकि हम लोग उस एरिया को लाइट अप कर सके। और रात में थंडर स्टॉर्म भी आया होता है, जिसकी वजह से स्केलेटन हॉर्स भी आ गया था, बट हम लोग के पास सैडल होती नहीं है, इसलिए हम लोग उसको राइड भी नहीं कर पाते। और एक चीज अच्छी भी हुई थी, काफी सारी स्पाइडर आई थी जिनको मारकर हम लोग को काफी सारी स्टिंग मिल गई थी, जिसकी वजह से मैं अपने बेड को भी क्राफ्ट कर लेता हूँ। और फिर नेक्स्ट नाइट तो हम लोग आराम से सोकर बिताते हैं। और जब क्रीपर हम लोग के आइलैंड पर फूटे थे तब भाई उन लोगों ने हम लोग की काफी सारी डर्ट भी फोड़ दी थी, और अब हम लोग के पास काफी कम डर्ट बची होती है, जिसकी वजह से हम लोग का फार्म भी काफी ज्यादा छोटा हो जाता है। और अब हम लोग को डर्ट को ड्यूप करना होगा ग्रेवल को लाकर, और ग्रेवल हम लोग को मिल सकती है सिर्फ और सिर्फ नेदर से। इसलिए अब मेरे को बनाना होता है नेदर पोर्टल, बट उसे बनाने के लिए भी हम लोग के आइलैंड पर जगह नहीं होती। बट मेरे पास वुड काफी सारी होती है, इसलिए मैं वुड का इस्तेमाल करके सबसे पहले अपने आइलैंड को और भी ज्यादा एक्सटेंड करता हूँ। और जो शुरुआत में ऑब्सीडियन हम लोग को चेस्ट से मिले थे उससे मैं अपना पोर्टल भी बिल्ड कर लेता हूँ। और पोर्टल लाइट अप करने के लिए हम लोग के पास फ्लिंट एंड स्टील वगैरह तो होती नहीं है, तो मैं लावा के ऊपर वुड को प्लेस कर कर अपने पोर्टल को लाइट अप कर लेता हूँ। और फिर फाइनली एंट्री लेते हैं नेदर के अंदर। और नेदर में आने के बाद मैं सीधे गोल्डन नगेट्स को माइन करने लगता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता ये पिगलिन्स मेरे ऊपर अटैक कर दे। इसलिए फटाफट से मैं हम दोनों के लिए गोल्डन बूट्स बनाता हूँ। और अब ये पिगलिन्स हमको कुछ भी नहीं कहने वाले। लिटरली मैं चाहूँ तो अब इनको मैं धक्का देकर लावा में भी गिरा सकता हूँ और ये मुझसे कुछ नहीं कहने वाले। बाकी फिर मैं लेता हूँ एक बहुत ही रिस्की मूव। मेरी हेल्थ बहुत ही ज्यादा कम होती है और मेरे पास फूड भी नहीं होता, ना यहाँ पर और ना ही घर पे। इसलिए फिर भाई मेरे को लिटरली इन पिगलिन्स को भड़काना पड़ता है ताकि मेरे ऊपर अटैक करे और मैं इनको आराम से मारकर रोटन फ्लैश ले लूं। और ये प्लान मेरा वर्क भी करता है, हम लोग इन सबको निपटा भी देते हैं एंड हम लोग को टेन रोटन फ्लैश भी मिल जाती है। और आगे चलकर मेरे को ग्रेवल भी मिल जाती है। तो फिर फटाफट से मैं गोल्डन शवल क्राफ्ट कर लेता हूँ ताकि ज्यादा सी ग्रेवल हम लोग जल्दी से कलेक्ट कर पाए। और फिर हम दोनों ही लग जाते हैं ग्रेवल कलेक्ट करने के लिए। लिटरली मैं तो दो तीन शवल ही तोड़ डालता हूँ और बहुत सारी ग्रेवल कलेक्ट कर लेता हूँ। और फिर घर पर आकर डर्ट और ग्रेवल से मैं कोर्स डर्ट बनाता हूँ और दोबारा से उनको नॉर्मल डर्ट में कन्वर्ट कर लेता हूँ। और इससे हमारे पास काफी सारी डर्ट हो जाती है। तो मैं चला जाता हूँ अपना बड़ा सा एक फूड फार्म बिल्ड करने के लिए, जिसे मैं इजिली बिल्ड कर देता हूँ। और तब भी डर्ट बच जाती है तो मैं उससे शुगर केन का फार्म भी बिल्ड करने लगता हूँ। और मेरे पास जो ग्रास ब्लॉक रखा हुआ था उसको भी मैं यहीं पर ही प्लेस कर देता हूँ। और जो इकलौती शुगर केन थी उसको भी मैं यहीं लगा देता हूँ ग्रो होने के लिए। और ये दोनों फार्म बिल्ड करने के बाद बारी होती है अपने ट्री फार्म को और भी ज्यादा एक्सटेंड करने की, इसलिए मैं लग जाता हूँ लॉग्स कट करने के लिए। और फिर मैं अपने ट्री फार्म वाले आइलैंड को और भी ज्यादा एक्सटेंड कर देता हूँ। एंड इस बार तो भाई कुछ ज्यादा एक्सटेंड कर दिया था हम लोगों ने इसको, और अब तो मुझे नहीं लग रहा है इससे ज्यादा हम लोग को इसको बड़ा करने की जरूरत है। बाकी फिर दोबारा से हम लोग यहाँ पर सारी की सारी सैपलिंग प्लांट कर देते हैं। और जब ये ट्री ग्रो हो जाते हैं तो मैं दोबारा से चला जाता हूँ इनको कट करने के लिए। और इस बार तो भाई मैं काफी सारे लॉग्स को कलेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे नेक्स्ट बिल्ड करना था एक एक्सपी फार्म। और जब वुड कलेक्ट हो गई होती है तो फिर मैं सीधे चला जाता हूँ एक्सपी फार्म बिल्ड करने के लिए। ऑलराइट गाइस, तो अभी अपना एक्सपी फार्म बनकर तैयार हो गया है, जो वर्क भी बढ़िया तरीके से कर रहा है और हम लोग को लूट भी काफी तगड़ी मिल रही है। बाकी इस बार हम लोगों ने इस एक्सपी फार्म को देखने का भी बहुत ही तगड़ा बनाया है और ये आपको कैसा लग रहा है आप लोग भी कमेंट्स में बता देना। और इस एक्सपी फार्म से मेरे को बोन मिली होती है जिसका मैं बोन मिल बनाता हूँ, और जब उसको मैं ग्रास पर मारता हूँ तो मेरे को मिल जाती है यहाँ से सीड। और ये देखो भाई, यहाँ पर तो लिटरली मैं मरते मरते बचाऊं भाई, ये आधे टाइम तो मस्ती करता रहता है। बट एनीवेज अब मेरे पास सीड आ चुकी थी तो मैं फटाफट से उसको वीट बना लेता हूँ बोन मिल की मदद से। और अब हम लोग ब्रेड भी क्राफ्ट कर सकते हैं। और फिर मैं और भी बोन मिल कलेक्ट करता हूँ एंड और भी ज्यादा ब्रेड भी क्राफ्ट कर लेता हूँ। एंड फिर दोबारा से चले आते हैं हम लोग नेदर के अंदर। एंड फिर स्टार्ट कर देते हैं एक फोर्ट्रेस ढूंढना, क्योंकि हम लोग को अपने विलेजर्स को क्योर करना था। उसके लिए पोशन चाहिए होंगे जो बनेंगे ब्रूइंग स्टैंड में, और ब्रूइंग स्टैंड बनेगा ब्लेज रॉड से। एंड फिर थोड़ी बहुत देर ढूंढने के बाद हम लोग को एक फोर्ट्रेस मिल भी जाता है। और फिर मैं एक रास्ता बनाने लगता हूँ यहाँ से अंदर जाने का, बट मेरी एंट्री यहाँ पर थोड़ी कैजुअल होती है। और फिर तुरंत ही मेरे पीछे ब्लेज विद स्केलेटन पड़ जाते हैं, वो भी हाफ़ हार्ट पर। भाई फिर जो मैं यहाँ से भागता हूँ ना, बस पूछो मत। आराम से हील करता हूँ एंड मेरे पास वो होती है तो मैं इनको मार भी पाता हूँ। और फिर ढूँढने लगता हूँ एक ब्लेज का स्पॉनर और वो हम लोग को मिल भी जाता है, लेकिन मैं तो उसके पास भी नहीं जा पा रहा था। मेरे दोस्त के पास सील्ड होती है तो वो उनको मारने लगता है और मैं भी भाई उसको कवर देने लगता हूँ पीछे से बो एंड एरो से। एंड हम लोग बो से ही काफ़ी सारे ब्लेजेस को मार भी देते हैं। और जैसे ही मैं ब्लेज रॉड कलेक्ट करने के लिए जाता हूँ, और फिर जो भाई मेरे को ये चटकाते हैं, मैं सारी ब्लेज रॉड वहाँ से कलेक्ट भी नहीं कर पाया। इतना बुरा मेरे को ये मारते हैं। और फिर मेरे दोस्त ही वहाँ पर जाकर सारी की सारी ब्लेज रॉड को कलेक्ट करके ले आता है। और फिर हम लोग स्टार्ट कर देते हैं इस फोर्टेस की चेस्ट को लूटना। पहले तो हम लोग को कोई खास लूट मिलती नहीं है, बट एक चेस्ट के अंदर से मिल जाते हैं हम लोग को तीन तीन डायमंड्स। और इस फोर्टेस में हम लोग को ब्राउन मशरूम मिलती है, हम लोग उसको भी कलेक्ट कर लेते हैं एंड फिर हम लोग इस फोर्टेस से निकल जाते हैं। बाकी रास्ते में हम लोगों ने काफ़ी सारे गोल्ड नगेट्स माइन करे होते हैं, जिसके मैं गोल्ड इंगट बनाता हूँ और फिर उनसे ट्रेड करने लगता हूँ एक पिगलिन से, क्योंकि मेरे को इसे चाहिए थी वाटर बोतल ताकि हम पोशन बना पाए। बट ये पिगलिन हम लोग को वाटर बोतल तो नहीं देता, लेकिन हम लोग को पोशन ऑफ़ फायर रेजिस्टेंस मिल जाते हैं, जिसको पीकर हम लोग खाली करके वाटर भर सकते हैं। और अब हम लोग को गोल्डन एप्पल चाहिए थे तो हम लोग आ जाते हैं एक बैशन की तरफ़, और यहाँ पर भी ऐसी एंट्री करने का मेरा कोई प्लान नहीं था, बट वो तो सही है, मैं गिरने के बाद भी बच जाता हूँ। एंड फिर स्टार्ट कर देते हैं हम लोग इस बैशन को लूटना, और इसे हम लोग को भाई बहुत ध्यान से लूटना होगा। ये पिगलिन्स तो हम लोग को कुछ नहीं कहेंगे, बट ब्रूट पिगलिन से बचकर रहना होगा। बट बैशन में ब्रूट पिगलिन से कैसे बचेंगे? मेरे पीछे पड़ जाते हैं भाई दो तीन ब्रूट पिगलिन्स, बट हम लोग भी उनको ट्रैप करके इजिली मार देते हैं। और फिर भाई मेरी एरो भी खत्म हो जाती है, तो मेरे दोस्त को ही बाकी के पिगलिन्स को भी मारना पड़ता है। और फिर सारे ब्रूट पिगलिन को मारने के बाद हम लोग चेस्ट लूटते हैं, जिसमें लकीली हम लोग को गोल्डन एप्पल मिल जाता है। और फिर इस बैशन की एक चेस्ट में हम लोग को एक और गोल्डन एप्पल मिल जाता है। और फिर घर पर आकर फटाफट से मैं स्प्लैश पोशन ऑफ़ वीकनेस बनाता हूँ एंड फिर फाइनली इन ज़ॉम्बी विलेजर्स को क्योर होने के लिए छोड़ देते हैं। और अब हमारे आइलैंड पर काफ़ी सारी ग्रास आ चुकी थी, तो हम लोग के आइलैंड पर शीप और चिकन्स भी स्पॉन हो रहे थे। बाकी फिर थोड़ी देर के बाद हम लोग के विलेजर्स क्योर हो जाते हैं एंड हम लोग को एडवांसमेंट भी मिल जाती है ज़ॉम्बी डॉक्टर की। बाकी अब हम लोग को इन विलेजर्स के लिए विलेजर ट्रेडिंग हॉल बनाना था, उसके लिए हम लोग अपने एरिया को भी एक्सटेंड करने लगते हैं। और अपने आइलैंड को थोड़ा बहुत अच्छा लुक देने के लिए मैं अपने दोस्त से कह देता हूँ, हमारे सारे आइलैंड्स पर वो बाउंड्री कर दे स्टोन ब्रिक की स्लैब से। और मैंने भी विलेजर ट्रेडिंग हॉल के लिए काफ़ी सारा एरिया एक्सटेंड कर दिया था। और फिर एरिया एक्सटेंड करने के बाद हम लोग इन विलेजर्स के लिए बनाने लगते हैं एक villager trading hall. Alright guys, तो अभी ये विलेजर ट्रेडिंग हॉल बन चुका है एंड ये देखने में काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है। हम लोगों ने यहाँ पर आयरन के गेट लगाए हैं ताकि विलेजर भाग ना पाए, बट इन लोग को जेल जैसा ना लगे इसलिए बड़ी बड़ी विंडो भी दे रखी है। और यहाँ पर खड़े होकर हम लोग मस्त व्यू भी ले सकते हैं पूरे आइलैंड का। बाकी अब ये विलेजर ट्रेडिंग हॉल तो बन चुका है, अब बस बारी है तो यहाँ पर विलेजर्स को मूव करने की। और जब मैं उन विलेजर्स को लेने जाता हूँ तब मैं देखता हूँ कि हमारे आइलैंड पर आ चुका है वॉन्डिंग ट्रेडर, और वो ट्रेड कर रहा होता है मॉस ब्लॉक एक एमरल्ड के बदले। तो मैं बहुत सारे मॉस ब्लॉक ट्रेड कर लेता हूँ क्योंकि एमरल्ड मैंने विलेजर से ले लिए थे। और मैं इससे एक बकेट ऑफ़ पफर फ़िश भी लेता हूँ क्योंकि मेरे दोस्त को ज़रूरत थी एक बकेट की, और मैं उसे ऐसे ही ये बकेट दे देता हूँ और वो बंदा इसमें से पफर फ़िश निकाल कर खा जाता है। एंड अब ये आधे घंटे तक चटकेगा। बाकी मैं तो लग जाता हूँ इन विलेजर को ट्रेडिंग हॉल में शिफ्ट करने के लिए।
और वो मैं इजली कर भी देता हूँ इनको बेड का लालच देकर। और फिर स्टार्ट कर देता हूँ इन विलेजर से एमरल्ड की ट्रेड करना। और मैं इन लोग को ब्रेड भी दे देता हूँ ताकि इन लोग की थोड़ी बहुत तादाद बढ़े और हम लोग के पास और भी ज़्यादा काम करने वाले हो हमारे लिए। बाकी फिर जब इन विलेजर्स का कूल डाउन होता है तो मैं चला जाता हूँ लॉक्स को कट करने के लिए, क्योंकि अभी मेरे पास जितनी होती है उनसे तो एमरल्ड ट्रेड करके मैं अपना डायमंड का आर्मर नहीं बना सकता। इसलिए मैं काफ़ी सारे लॉक्स को कट कर लेता हूँ और फिर काफ़ी सारी लॉक कलेक्ट करने के बाद मैं चला जाता हूँ अपने स्टोन फार्म को अपग्रेड करने के लिए, क्योंकि अब मेरे पास उसको अपग्रेड करने के लिए आयरन वगैरह आ चुका था। अब बस ये मत पूछना कि कैसे, चलो बता ही देता हूँ ऐसे। बाकी अब मेरे पास बहुत सारी स्टिक्स हो चुकी थी तो मैं दोबारा से इनसे ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर देता हूँ एंड काफ़ी सारे एमरल्ड ट्रेड कर लेता हूँ। और फिर एक आर्मर को बनाता हूँ जिससे फालतू की ट्रेड ले लेकर उसको अपग्रेड करके एक्सपर्ट बनाता हूँ एंड फिर फाइनली उससे ट्रेड कर लेते हैं अपना डायमंड का आर्मर, वो भी हम दोनों के लिए। एंड भाई सच बताऊँ तो यकीन नहीं हो रहा, एक चेस्ट के सामान से हम लोग डायमंड के आर्मर तक पहुँच गए। बाकी अब आ रही थी अपने लिए टूल्स ट्रेड करने की, जो कि मैं इजिली एक टूल स्मिथ को एक्सपर्ट बनाकर कर लेता हूँ और एक वेपन स्मिथ को मास्टर करके हम लोग डायमंड की स्वॉर्ड भी ट्रेड कर लेते हैं। एंड फाइनली अब हम लोग के पास पूरे डायमंड के आर्मर, टूल्स और वेपन आ चुके थे। और अब बस हम लोग को एंडर ड्रैगन को मारना है, बट आज नहीं, उसको मारेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि मेरे को न्यू ईयर की पार्टी करने जाना है। मज़ाक कर रहा हूँ, कुछ नहीं होता भाई। बाकी आप लोग के क्या प्लान्स है न्यू ईयर के और 2024 के, वो आप कमेंट्स में बता सकते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर बिना मत जाना। मैं चला, बाय।